मध्यप्रदेश के बीहर नदी के किनारे बसा विंध्य क्षेत्र का Rewa शहर प्राकृतिक सौंदर्य के लिए जाना जाता है। कल कल बहती बीहर नदी और नदी में बना हुआ वॉटरफॉल हर किसी को अपनी ओर आकर्षित करता है। इस नदी के आसपास और बीच के टापू में पाँच दशमलव दो शून्य हेक्टेयर भूमि पर एक शानदार पार्क विकसित किया गया है। नदी के ऊपर से टापू के लिए तकरीबन 140 मीटर लंबा एक ब्रिज बना है। बीहर नदी के ऊपर बने इस ब्रिज को कपल्स के द्वारा काफ़ी पसंद किया जाता है। कपल्स के घूमने के लिए ये जगह बेहद खास है। यहाँ प्रेमी युगल के लिए प्राइवेट स्पेस और शांति भरा वातावरण मिलता है। अब तक शहर में केवल रानी तालाब ही एक ऐसा स्थान था जो कपल्स के लिए फेवरेट था, लेकिन अब बीहर, Rewa के बीहर नदी में बना eco park प्रेमी युगल का फेवरेट बन चुका है। बीहर नदी के तट के किनारे से बीच के टापू तक बने हुए ब्रिज को सैलानियों के द्वारा काफ़ी पसंद किया जा रहा है। इस ब्रिज की लंबाई 140 मीटर है। यह ब्रिज लोहे से बनाया गया है। यह ब्रिज आकर्षण का केंद्र इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि यहाँ से नदी बेहद आकर्षक दिखाई देती है। नदी में बहता हुआ वॉटरफॉल भी बेहद खूबसूरत दिखाई देता है। साथ ही प्राकृतिक वातावरण को भी यहाँ से आसानी से देखा जा सकता है। बीहर नदी के टापू पर खूबसूरती व रोमांच का यहाँ संगम दिखता है।
देखिए, वहाँ जो eco park में जो पुल है वो निश्चित तौर पे मतलब इतना वो खूबसूरत है और मतलब कपल्स और फैमिली के लिए तो सबसे उपयुक्त वहाँ जगह है। और लगभग आधा किलोमीटर का पुल है और नदी के ऊपर उसकी जो खूबसूरत मतलब बहुत खूबसूरत वो लगता है। और आप देखिए वहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो भी इतना मतलब पीसफुल और मतलब इतना इतना फ्रेंडली है कि मतलब कोई भी जाके वहाँ बैठ सकता है और मतलब सुकून वहाँ जो इसको हम बोलते हैं कि मतलब आदमी जो सुकून ढूंढता है वो वहाँ आदमी को मिल सकता है। और कपल्स और हो चाहे फैमिली हो, सबके लिए बहुत अच्छी वो जगह है। देखिए वहाँ पे मतलब उसका जो एक नेचुरल सेटअप है वो तो बहुत खूबसूरत है ही, और साथ में उसमें और जो चीज़ें जोड़ के और मतलब उसको इतना खूबसूरत और इतना अच्छा बना दिया गया है। और वो जहाँ दूसरी एडवेंचर और दूसरी एक्टिविटीज़ भी जो होती हैं तो वो तो और ज़्यादा अच्छी हैं। मतलब इंसान जो है मतलब अपने व्यस्ततम समय में वहाँ जाके करेगा तो उसको बिल्कुल बहुत सुकून मिलेगा और मतलब उसकी सारी जितनी चिंताएँ हैं वहाँ जाके सब वो उनसे मुक्त हो जाएगा। और ये फैमिली और फैमिली का तो है ही, मतलब उनकी तो पसंदीदा जगह है ही, कपल्स भी और जो युवाओं के लिए है तो वहाँ वो जा रहे हैं और उनके लिए सबसे पसंदीदा जगह वो इस समय है पूरे Rewa में।